Chawda sir immoral coaching classes के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आ, कल तक हमने फ्यूचर tense, इसके पहले वाले वीडियो में फ्यूचर फ्यूचर इंडेफिनिट tense देखा था, यहाँ पर फ्यूचर कंटिन्यूअस tense देखेंगे। उसके पहले मैं आप लोगों से बता दूं कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने पहले इसके पांच पार्ट पहले जो आ चुके हैं वो पहले पांच पार्ट आप लोग देख लें, जिससे आप लोगों को इस वीडियो को समझने में ज़्यादा आसानी हो या अगला tense समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो फ्यूचर कंटिन्यूअस tense देखते हैं। इसके मुख्य क्रिया के साथ रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आता है। हमने प्रेजेंट कंटिन्यूअस भी देखा है, हमने पास्ट कंटिन्यूअस भी देखा है। Same as it is future continuous भी है, उसमें भी रहा है, रही है, रहे थे इस आ रहा था, मतलब पास्ट में थे आ रहा था और कंटिन्यूअस में, सॉरी प्रेजेंट में है आ रहा था। यहाँ पे क्या आ रहा है उसके साथ में होगा, होगी, होंगे, मतलब फ्यूचर की बात है, ठीक है। जैसे राम खाना या राम खा रहा होगा, गीता खाना बना रही होगी, मतलब काम चल भी रहा है पर फ्यूचर में है। इसका फ्यूचर कंटिन्यूअस tense का स्ट्रक्चर या फॉर्मूला है subject plus will oblique shall plus be, याद रखना बी प्लस वर्ब के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। मैंने कल इसके पहले वीडियो में भी बताया था कि यहाँ पे विल आना चाहिए, शेल का यूज हम नहीं करेंगे, सिर्फ किसका यूज करेंगे, विल का। मॉडल english में जितनी भी मॉडर्न english है उसमें विल का ही उपयोग किया जाता है, शेल का उपयोग बहुत कम कर दिया गया है, इसलिए हम काय का इस्तेमाल करेंगे, शेल का इस्तेमाल करेंगे, सॉरी will का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल देखते हैं आगे के। फ्यूचर कंटिन्यूअस tense के उदाहरण देखते हैं। फ्यूचर कंटिन्यूअस tense के एग्जाम्पल में मैंने सबसे पहले लिया है श्याम खाना खा रहा होगा। श्याम मतलब सब्जेक्ट, हम उसका नेम लिख देते हैं। क्या कर रहा है, रहा होगा। रहा होगा के लिए क्या आता है, विल आता है। तो श्याम विल, फॉर्मूले में हमारे साथ बी भी था, तो श्याम will be, verb के साथ आईएनजी, वर्ब है क्या कर रहा है, खाना खा, सॉरी खा रहा है, खाने के लिए आता है इट और वर्ब के साथ आईएनजी मतलब ईटिंग। अब वर्ब के साथ आईएनजी के कुछ नियम है, वो मैंने आपको पहले प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense में सिखा रखे हैं, आप लोग वहां से और अच्छे से देख लें। तो श्याम will be eating को क्या कर रहा है, खाना खा रहा है, इसलिए food. Shyam will be eating food. वह सो रहा होगा, वह मतलब ही होगा, will be और वर्ब के साथ आईएनजी। क्या कौन सी वर्ब है? सोना, सोने के लिए क्या आता है? स्लीप आता है, तो sleeping, we will be sleeping. वे लोग काम कर रहे होंगे, वे के लिए दे, होंगे के लिए will be doing, काम के लिए डू होता है, वर्ब होती है वो डू होती है, तो डू के साथ क्या हो जाएगा? डूइंग। क्या कर रहे हैं? वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो कर रहे हैं के लिए डूइंग, और क्या कर रहे हैं तो काम कर रहे हैं तो वर्क, तो they will be doing work. ठीक है, तो ये हो गए आपके इसके एग्जाम्पल। अगला tense हम देखते हैं, इसके बाद फ्यूचर परफेक्ट tense देखते हैं। अभी कंटिन्यूअस हमने पढ़ा, इसके बाद देखते हैं फ्यूचर परफेक्ट tense. तो नेक्स्ट tense देखते हैं future perfect tense. Future perfect tense, इसमें मुख्य क्रिया के साथ चुकूँगा, चुकेंगे, चुका रहेगा, चुकी रहेंगे, चुके रहेंगे, इस टाइप के सेंटेंस आते हैं। थोड़े अजीब जरूर लगेंगे, पर हम लोग डेली लाइफ में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर लेते हैं। राम खाना, राम खा चुका रहेगा, मतलब वो खा चुका रहेगा। मैं दौड़ चुका रहूँगा, मतलब काम कंटिन्यू नहीं है, परफेक्ट tense के अंतर्गत आ रहा है। ठीक है, परफेक्ट tense का फॉर्मूला, फ्यूचर परफेक्ट tense का जो फॉर्मूला स्ट्रक्चर है वो है subject plus shall oblique will. मैंने बोला है will he लगाना है, शेल तो लगाना ही नहीं है। सब्जेक्ट प्लस will ही ध्यान रखो आप, और हैव लगेगा इसके बीच में। जैसे अभी बी लगा था, इसमें क्या लगेगा? हैव लगेगा, और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी प्लस ऑब्जेक्ट लगेगा। वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, तो subject plus will plus have plus verb की थर्ड फॉर्म एंड ऑब्जेक्ट। तो सिंपल है, आपने बहुत सारे tense पढ़ लिए तब तो इसको दिक्कत नहीं आएगी समझने में। इसके एग्जाम्पल देखते हैं। तो इसके एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल में है पिताजी घर आ चुके रहेंगे। अब पिताजी को हम बोलते हैं डैड, एंड रहेंगे, चुके रहेंगे के लिए will have, याद रखना चुके रहेंगे है इसलिए will have. Continuous tense होता तो विल क्या हो जाता, परफेक्ट tense में हम will have और कंटिन्यूअस tense में will be use करते हैं। तो will have third form कम की, जो आने की है वो तीनों की सेम होती है, कम ही होती है, तो ये कम और कहाँ आ रहे हैं, होम आ रहे हैं, तो dad will have come home. मैं बाजार जा चुका रहूँगा, I will have go की थर्ड फॉर्म गोन, कहाँ से आ चुका हूँगा, मार्केट, तो टू मार्केट। मैं पढ़ चुका रहूँगा, I will have read, return आएगा, I have will return, R E A D N, return, return, ठीक है।
तो रीड का क्या हो जाएगा? थर्ड फॉर्म रिटर्न हो जाएगा। तो ये आप लोगों के फ्यूचर परफेक्ट tense हो गए। अगले वीडियो में हम देखेंगे फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. उसके बाद हम एक सेंटेंस से बारह ही tense को कैसे बनाया जाता है वो सीखेंगे। उसके बाद चूंकि अभी हमने सिर्फ अफर्मेटिव पढ़ा है, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव बनाना नहीं सीखे हैं। बहुत लंबी प्रोसीजर होती है tense की, 48 फॉर्मूले बनते हैं लगभग। आप लोगों को अभी 12 फॉर्मूलों पे मैं पढ़ा रहा हूँ, अभी 11वां फार्मूला हमारा इसमें कंप्लीट हुआ है। इसके बाद 12वां फार्मूला होगा फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense में। उसके बाद उनके सबके नेगेटिव बनेंगे, उनके इंट्रागेटिव बनेंगे और उनके इंट्रागेटिव नेगेटिव बनेंगे। मतलब बहुत लंबा tense चलेगा और जब तक आप पूरा tense समझोगे तब तक आप लोगों को मैक्सिमम english बोलना या पढ़ना आ जाएगी, ठीक है। और दूसरी बात, आप लोगों ने अगर अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए, तब तक धन्यवाद।